साथियों नमस्कार। आज हम प्रस्तुत कर रहे हैं हिंदी के मशहूर कवि पद्मश्री डॉक्टर सुनील जोगी और उनकी कविता हिंदी गीत पर आधारित यह कार्यक्रम। डॉक्टर जोगी इस दौर के लोकप्रिय और सिद्धस्थ कवि और रचनाकार हैं। आइए सबसे पहले कवि परिचय हो जाए। भारत सरकार द्वारा पद्मश्री से सम्मानित डॉक्टर सुनील जोगी कविता साहित्य के क्षेत्र में एक जाना माना नाम है। न सिर्फ कविता बल्कि साहित्य की अनेक विधाओं में जोगी जी का लेखन राष्ट्रीय महत्व का है। डॉक्टर जोगी लगभग दस हजार कवि सम्मेलनों में अपनी गौरवशाली भागीदारी कर चुके हैं। उन्हें देश ही नहीं बल्कि विश्व के कई देशों में हिंदी का परचम लहराने का सौभाग्य प्राप्त है। हिंदी साहित्य के साथ साथ हिंदी फिल्मों में अभिनय का लोहा मनवाने वाले जोगी जी को कई फिल्मों के गाने लिखने का भी गौरव प्राप्त है। नई पीढ़ी के मानसिक विकास के लिए कविता एक सशक्त माध्यम है। जोगी जी की कविताएं नई पीढ़ी को ज्ञान, अनुभव, जीवन मूल्य, नैतिकता, संवेदना, दायित्व तथा कर्तव्य का बोध कराने में सक्षम है। समाज कैसा होना चाहिए, राष्ट्र कैसा होना चाहिए, नई पीढ़ी कैसी होनी चाहिए, जोगी जी की कविताएं उसका खाका खींचती हैं, अर्थात प्रतिमान गढ़ती हैं। जीवन की आंच में तपा हुआ कवि और उसकी कविताएं नई पीढ़ी अर्थात युवा पीढ़ी का मार्गदर्शन करती सी प्रतीत होती हैं। अनेक सम्मानों से जोगी जी को नवाजा गया है, जिसमें भारत सरकार का पद्मश्री सम्मान तथा उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा यश भारती पुरस्कार प्रमुख हैं। अब बात बोलेगी हम नहीं, भेद खोलेगी बात ही, अर्थात कवि बोलेंगे और उनकी कविता बोलेगी। आइए सुनते हैं पद्मश्री डॉक्टर सुनील जोगी से कविता पाठ। कविवर, आपका इस कार्यक्रम में स्वागत है। नमस्कार।
बहुत बहुत धन्यवाद। साथियों नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर सुनील जोगी। एक कविता प्रस्तुत करता हूं, Hindi Hamari Shaan Hai. Hindi Hamari Shaan Hai, हिंदी हमारा मान है, Hindi Hamari Shaan Hai, हिंदी हमारा मान है, हिंदी हमारी अस्मिता है, देश की पहचान है, हिंदी हमारा मान है, हिंदी हमारा मान है, Hindi Hamari Shaan Hai, हिंदी हमारा मान है।
ममता भरी, करुणा भरी इसमें मगर हुंकार भी। धारा है अविरल प्रेम की, बैरी को है ललकार भी। ये छंद है, स्वच्छंद है, सुरलय में सुरभित तान है। Hindi Hamari अस्मिता, Hindi Hamari Shaan Hai. हिंदी हमारी अस्मिता है, देश की पहचान है। हिंदी हमारे खून में, भूगोल में, इतिहास में। हिंदी हमारे खून में, भूगोल में, इतिहास में। तुलसी में, नानक सूर में, रसखान में, रैदास में। निर्जीव से हैं तन बदन, हिंदी हमारी जान है। हिंदी हमारी अस्मिता है, देश की पहचान है। हिंदी हमारा मान है, Hindi Hamari Shaan Hai. माना विदेशी सल्तनत ने मुद्दतों छोड़े रखा, लेकिन ये हिंदी थी कि जिसने पीढ़ियों जोड़े रखा। भाषा न समझो तुम इसे या राष्ट्र का उत्थान है। हिंदी हमारी अस्मिता है, देश की पहचान है। हिंदी हमारा मान है, Hindi Hamari Shaan Hai. काली अमावस रात में हिंदी हमारी भोर है। इसके उजाले की चमक दुनिया में चारों ओर है। हिंदी हमारी मातृभाषा ही नहीं, ईमान है। हिंदी हमारी अस्मिता है, देश की पहचान है। हिंदी हमारा मान है, Hindi Hamari Shaan Hai. हिंदी हमारी अस्मिता है, देश की पहचान है।
साथियों, अभी आपने डॉक्टर सुनील जोगी जी से कविता पाठ सुना। साथियों, अब हमारा कार्यक्रम यहीं संपन्न होता है। अगले कार्यक्रम में हम किसी अन्य कवि और उनकी कविता के साथ फिर प्रस्तुत होंगे। तब तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए। नमस्कार।